नमस्कार, मैं हूं साधना भारती। महंगाई और बेरोजगारी बेतहाशा बढ़ती जा रही है। दाल रोटी के लिए आज आम आदमी को संघर्ष करना पड़ रहा है। आजादी के बाद डीजल पेट्रोल की कीमत पहली बार भाजपा की हुकूमत में सौ रुपए की सीमा को लांघ गई, मगर भाजपा महंगाई और बेरोजगारी को दूर करने के मोड में नहीं है। समूची भाजपा हर पल बस चुनावी मोड में रहती है। चुनाव की आहट आते ही भाजपा में जाति और धर्म को धंधा बनाने के सब प्रबंध हो जाते हैं और सत्ता की खुरचन चाटने के लिए तो भाजपा में कुछ नेवलों के भी सांपों से संबंध हो जाते हैं। इसलिए तो मैं कहती हूं कि भाजपा ना रामवादी है ना ही कामवादी है, भाजपा केवल वोटवादी है, नफरत, घृणा और द्वेषवादी है। भाजपा जनता की भावनाएं उद्वेलित करके अपना उल्लू सीधा करती है, लोगों की धार्मिक भावनाओं के साथ खेलती है। भाजपा महंगाई और बेरोजगारी से जनता का ध्यान भटकाने के लिए हिंदू मुसलमान के नाम पर कोहराम मचाती है। महंगाई और बेरोजगारी से जनता का ध्यान भटकाना चाहती है। अब तक सुबह अजान भी होती है, मंदिरों में घंटियां भी बजती हैं, भजन कीर्तन भी होते हैं, प्रभात फेरियां भी निकाली जाती हैं। भारत में अधिकतर हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई, बौद्ध, पारसी, जैन आदि सभी सांप्रदायिक सद्भाव के साथ अपने धार्मिक रीति रिवाजों के अनुसार अपने ईश्वर, अल्लाह, वाहेगुरु, परमपिता परमात्मा की स्तुति करते हैं, साधना करते हैं, आराधना करते हैं, परंतु कभी भी कोई भी एक दूसरे की पूजा पद्धति पर सवाल नहीं उठाते, किसी की भावनाओं को, किसी की आस्था को ठेस नहीं पहुंचाते, किसी के दिलों को आहत करने के लिए तिकड़मबाजी नहीं करते। मगर जब से मोदी हुकूमत आई है, आए दिन हिंदू मुसलमानों में द्वेषपूर्ण माहौल बनाने की एक होड़ सी लग गई है। कभी किताब और हिजाब, तो कभी अली बजरंगबली, कभी शमशान और कब्रिस्तान, तो कभी अजान और हनुमान को लेकर दंगल शुरू हो गया है। देश का प्रत्येक नागरिक, प्रत्येक सच्चा हिंदुस्तानी यही चाहता है कि हिंदू मुस्लिम सिख ईसाई आपस में हो, भाई भाई का नारा बुलंद रहे। सब यही चाहते हैं कि झंडा ऊंचा रहे हमारा, विश्व विजयी तिरंगा प्यारा, नफरत से हम करें किनारा और देश में हो बस भाईचारा। अगर आप भी ऐसा ही चाहते हैं तो आइए जुड़िए हमारे इंडिया अगेंस्ट हेट कैंपेन से। साथ ही अपना वीडियो बनाकर नफरत के खिलाफ आवाज उठाइए और अपना वीडियो हमें व्हाट्सएप कीजिए six three five seven double one eight two zero one पर, या आप अपना वीडियो हमें मेल भी कर सकते हैं speak up at I N C dot in पर।